जर्मिदार इसको पसंद होगे जो है लेते हैं राजी होगे लेते हैं तो क्या खास बात है इसमें आपने इसकी प्रिलिकिंग की जो अपना ये फाड़ा ना अधाइन बोलते हैं ये जो आपना रह जाते हैं खेत में तो ये सही लेता है मतलब जाँ भी रखते हैं वहीं से जो अधर्ती को फाड़ने लग जाता है अच्छा एक ट्रेक्टर पे दबावन ही डालता है जैसे मुलायम चलता ना वहीं होता है वैसे चलता है ट्रेक्टर पे डबावन डलता ये मान के चलो आपाद 11 अकल्टिवेटर 40-40 असपर द्रेक् और जो है रेट की बात करें सबसें बड़ी बात आती रेट की तो रेट क्या है इस च्छोतीषर रुपे कि missingView Ext अच्छा चालीजार रुपेगा यह भी दखा दें आपने यह तेरा का जो है कल्टिवेटर भी यहां पर रखे लेकिन यह फोल्ड वाला नहीं है बिना फोल्ड वाला है जिस भाई के रास्ते चोड़े हैं तो उसी में जो है यह काम याब जो होगा तो यह सिंगल प्लेट आती है लेकिनिस में जो है डबल फ्लेट है अज गड़र भी मोटी है तेरा वाले में जो है यह गातर का भी फरक होती है इसकी गांचर पतली है यूश्ट की और इसकी मोटी जो है आपको देखने को मिलेगी बाई साहब आप अपना नंबर बता जो किस सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे ना तब मेरे भाई फोन मिला गई बता दियो यह कान गला दियो मैं कह दूंगा इन नहीं दन्यवाद भाई सब्सक्राइब करेंगे बेरी वाड़ा भी बोलते हैं फिल्ड किंग वाड़ा भी जो है कल्टिवेटर बोलते हैं आज इसकी जानकारी आपको बताएंगे टेकनिकल स्पेसिफिकेशन बताएंगे और blade से blade की दूरी बताएंगे spring की जो है सारी बाते इसमें बताएंगे कितने spring roll वाड़ा जो है spring इस बेरी वाड़े ये cultivator में यूज होता है तो सबसे पहले जो है मैं आपको एक बार जो है ये दिखा दूँ ये 13 का cultivator है ये 11 का cultivator है इसमें एक फाड़ा होता है उसमें double spring कंपरी ने यूज करक है और ये सामने आपको देखने को मिल रहा है ये फिल्ड किंग का cultivator बाकी पलेट ये फिल्ड किंग की यहां पर लगा रखिये कितने hp detector इसको चला सकता है 45-50 नंबर ओफ डिस्क जो है 11 और जो डाइमेंशन 2400 गुणा में 490 और जो है वेट इसका 260 जो है इसका केजी और जो है battery type spring loaded कल्टीवेटर की इसकी बात करें इसकी जो बात करें तो ये शाथ 911 यह 13 और 15 जो है टाइन में जो है यह आपको कल्टीवेटर के पहर देखने को मिलेगा कमपनी कि तरब से और जो है इसकी with की बात करें मतलब चोड़ाघ Теперь तो ये तकनी बंड 23 eight से जो इसमें निच्चे से जमीन लेवल से और उपर तक की जब बात करेंगे इस कल्टिवेटर की तो वन पॉइंट सेवन फूर फिट जो आपको इसके इंदर जो देखने को मिलेंगी अब बात करते हैं वेट की तो इसका जो वेट होता है ज्यादर यूज होता है गयारा का तो ग्यारा का जो वेट होता है वो तकरीबन 260 कीजी जो है इसके अंदर वजन आपको देखने को मिलेगा तेरा वाले में 310 और 9 वाले में 210 कीजी जो है वजन तकरीबन इसके अंदर देखने को मिलेगा अब बात करें इसकी चोड़ाई की जैसे 11 का जो कल्टिवेटर होता है उसकी टोटल चोड़ाई क्या होती है दो उसकी टोटल चोड़ाई होती है 8 फूटे और 0.6 इंच के साथ जो आपको देखने हो मिलेगा 13 का जो है 9.7 और 9 का 6.56 जो है फिट आपको चोड़ाई इसको दे सकता है यह बहुत ही है और है डुटि दूटी जो फ्रेम के साथ यह आपको फिल्ड के वाड़ा जो है कल्टिवेटर आपको देखने को मिलेगा और यह 25 की बात करें तो 1.27 फिट उनकी शुरू वाली चॉंच से लेगे पिछे वाले की चोँच तक का जो गैप है वो है 1.27 फीट अब जो है डिलर से मिलवाते हैं वो आपको बताएंगे कि यह ऐसा इस फिल्ड किंग वाड़े जो कल्टिवेटर है उसमें ऐसा क्या है नमस्कार भाई साब यह मतलब फिल्ड किंग का फाड़ा जो है ज्यादा तर बिकता है जमिदार इसको पसंद हो अच्छा जाब ही रखते हैं वहीं से जो अधर्ति को फाड़ने लग जाता है अच्छा जैसे मुलायम चलता ना हां घी होता है वैसे चलता है ट्रेक्टर पे दबावन डलता यह मान के चलो आप गयारा कल्टिवेटर 40-42 असपर यह चला सकता है यह ट्रेक्टर इसका कल्ट करें सबसे बड़ी बात आती है रेट की दो रेट क्या है उससारी चोहतीजार रुपे देते हैं और 9 वाला कितने यह टैस आज अठाई जार रूपे और यह तैरा वाला तेरा वाड़ा अपना यह रखा सर इसका तेरा वाड़ा दाट वाड़ा नहीं है बिना फोल्ड वाड़ा है जिस बाई के रास्ते चोड़े हैं तो उसी में जो है यह काम याब जो है तो यह सिंगल प्लेट आती है लेकिन इसमें जो है डबल प्लेट तेरा वाड़े में यह है अजा गाटर भी मोटी है जो है यह जो है उसकी गाटर पतली है यूशेप की और इसकी जो है मोटी जो है आपको देखने को मिलेगी बाई साब आप अपना नंबर और बता जो किसी पाई न अगर यह खरीदना है तो कहां से खरीज सकता है सर मेरा नंबर है 89 181 312 7 988418312 सरी हमारा सोरूम है जींद रोड़ पे पाई इनका सोरूम है और अगर आपने बाईगा नंबर ना मिले तो मेरा नंबर है चुराणव 11601 312 इस पर भी कॉल करके आप जो है इस कल्ट सब्सक्राणड मिलेगा सब्सक्राणड बाई पान सचर्शेगा दाउं करेंगे यह ना दा मेरे भाई फोन में बता दियो यह कान गला दियो मैं कह दूंगा इनना दन्यवाद भाई